Hello Friends, Welcome to our channel Fly High Learning Friends, हम लोग अभी डिस्कसन कर रहे हैं इसमें अभी हम लोग MCQ के फॉर्मेट में Modern Indian History को Chapter-wise cover कर रहे हैं और यह जो हम लोग डिस्कसन करते हैं यह Spectrum Book जो राजी वहिर के गिताब है A Brief History of Modern India इसी बुक से करते हैं और MCQ के फॉर्मेट में जो भी important question बनते हैं उसको हम लोग करके और explanation के थुर्व उस Chapter को discuss करते हैं लेकिन प्रिवियस एक lecture में मुझे लगा कि मैंने इस Chapter को अच्छे से cover नहीं किया है MCQ के थुर्म, यानि उसमें कुछ ज़्यादा MCQ बंद भी नहीं रहे थे तो मैंने सोचा कि क्यों न मैं उसको discussing कर लूँ और जब-जब मुझे ऐसा लगेगा कि किसी Chapter के साथ मैं MCQ format में justice नहीं कर पाड़ा हूँ तो मैं उस Chapter को पूरे detail में cover करूँगा पूरे detail में उसको analysis दे करके और उसका PDF आपको provide करा हूँगा वैसे PDF आप टेलीग्राम चैनल से यॉइन करके प्रतिरीन डाउनलोड कर सकते हैं जो भी question answer होते हैं या कुछी सी भी चीज का जो notes हैं उसका PDF डाउनलोड कर सकते हैं ठीक है तो अभी हम लोग को उतना discussion स्टार्ट करते हैं इससे पहले हम लोगों ने 6 lecture अभी तक discuss किये हैं और तक्रीबान 100 questions के आसपास हम लोगों ने discuss कर लिया है और इससे पहले के जो 5 chapter है उसको हम लोगों ने cover भी किया है जिसमें मैं जब भी उसमें important information होती है उसको tabular form में provide भी कराता हूं question के last में तो वहां से आप उसको कम से कम याद रखिएगा कुछ friends की सिकाया थी कि मैं सारे slides को English में बनाया करूं तो friends ऐसा possible नहीं है क्योंकि मेरे पास कुछ doc में पड़े हुए documents हैं जो history से related है वो पहले से मैंने notes बना रखे हैं तो कुछ-कुछ slide आपको भी manage करने पड़ेंगे ताकि आप ना हो बेता तो आप जब मैं discuss कर रहा होता हूं तो आप उसको English में convert कर सकते हैं एक PDF fix करके एक software है या application है उसको download कर लिए और वहीं पे आप जहां पे हिंदी है उसी के बगल में आप English में भी लिख सकते हैं में discussion से देख करके क्योंकि हिंदी और इंगलीस में भी विलेजली ही ही होगा और हिंदी में भी विलेजली ही ही होगा ठीक है तो चलिए अपना discussion स्टार्ट करते हैं आज हम लोग का जो टॉपिक है यहाँ पे देख लिजिए वो 6 चेप्टर हम लोग डिस्कस हरेंगे इस बुक से जिसका नाम है पीपल्स रेजिस्टेंस अगेंस ब्रेटिस बिफोर 1857 तो बिफोर 1857 जितने भी पीपल्स मुमेंट हुए हैं इंडिया में जैसे पीजेंट मुमेंट ट्राइबल मुमेंट जो मुटनी हुए हैं उन सब के बारे में हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि उसके क्या कारण थे की पीपल्स का मतलब क्या है तो वो सारे लोग जिन्होंने ब्रेटिस रूल के अगेंस्ट रेजिस्टेंस किया इसमें पीपल्स का मतलब डिफरेंस सेक्षन ऑफ इंडियन सोसाइटी के जो लोग हैं और इन लोगों ने जिन्होंने एलियन रूल या ब्रेटिसर्स के खिला थाया मre में बिद्रोग कीए, उन सब को इसमें सामिल किया जा जाता है। तो उसके अंतरकत बहुत सारे राजाओं को डिस्पोजट कर दिया गया था, तो वो लोग भी इसमें पाटिसिपेट कर रहे थे, जो military personal थे, military personal में वो लोग आते हैं जैसे जो बिटिस समराज के अंतरकत थे और वो बिभिन कारणों से नाखुष थे बिटिस समराज से जैसे wages बराबर नहीं मिल रहे हैं, उनकी promotion बराबर नहीं मिल रहे हैं, European व्यक्तियों की तुलना में, तो कुछ लोग वो थे, इसके अलावा गड़करी थे, नायंकार थे, पॉलिगार्स थे, तो ये लोग भी, जो थे military personal थे, तो ये लोग भी people's resistance में पाटिसिपेट कर रहे थे, religious leader, जैसे हिंदू-Muslim के जो मौलवी होते हैं, मौलाना होते हैं, पंडित होते हैं, या प्रिष्ट वर्ग होता हैं, वो लोग British समराज के खिलाफ लड़ रहे थे, क्योंकि उनका अपना interest था, वो या तो separately लड़ रहे थे, या साथ भी मिल कर लड़ रहे थे, तो इन सारे व पीपल्स रेजिस्टेंस के अंतरत वीपिन चंद्रा के नुसार तीन चीज़ें आती हैं, एक तो है civil rebellion, दूसरा है tribal uprising and third है present moments, ठीक है, कौन-कौन से एक factor responsible थे पीपल्स रेजिस्टेंस के लिए, तो फर्स्ट फैक्टर जो था, वो था colonial and land revenue system, या लेंड revenue settlement, अब जो colonial policy थी, आपको पता है कि 1773 में Warren Hastings इजारेदारी सिस्टम या contract farming को लाते हैं, contract farming लाने का बार क्या हुआ कि बहुत सारे जो पीजेंट थे, जो भूमी के मालिक थे, उनकी जमीने चीन करके और contract farming के अंतरगत जमिनदारों को दे दी गई, या बड़े बड़े landlord को दे दी गई, जो 1793 के आड़ पास जो Lord Cornwallis थे, उन्होंने रहितवारी बंदोबस्त को लाया, इसके अंतरगत उन्होंने जमिनदारों से settlement किया, जिसके कारण पिजेंट दुखी हो गए, तो ये एक कारण था, इसके अलावे भी बहुत साले revenue settlement system थे, जो किसानों को दुखी कर रहे थे, या पी इसरस प्लार्सी की वार जीतते हैं 23.1757 को, और उसके बाद बकसर का युद जीतते हैं 1764 में ये बेटल होता है, और 1765 में एक संधी होती है इलाहाबाद की संधी, तो ये संधी दो लोगों के साथ होती है, एक होती है ब्रेटिस और साह अलम दुतिये के साथ, मुगल इंप के साथ, तो मुगल इंपेडर ने बहुत तीन सर्तों के साथ एक सर्त ये भी मान ली थी कि बंगाल बिहार और उरिशा की जो दिवानी का अरिकार है, ये रेविणू वह सुनने का अरिकार है, वो ब्रिटिसर्ग के हाथों में दे लिया है, जिसके कारण बहुत सारे टैक्स इसके चलते भी जो किसान थे वो दुखी थे जो लोग थे वो दुखी थे इविक्षन और पिजेंट फॉम देर लेंड अभी मैंने आपको बताया कि उनको किसानों को उनकी भूमी से विदखल किया जा रहा था अब जैसे माल लिए कि बंगाल में एक किसान है पहले वो अपना लगान खुच चुकाता था तिन अब क्या होगा कि किसान सिर्फ अपनी जमीन पर खेती कर रहे हैं लगान उनसे कोई और वसूल कर रहा है और मनी लेंडर कोई और है रेविन्यू कलेक्टर कोई और है तो इसस मेडियरि क्लास पिजेन काकी जाधा सोसन करते थे खिक है तो जिसके चलते भी विद्रोव हुए एक्स्पैंजन्सन ओफ रेवन्यू अदमिस्ट्रेशन ओवर ट्राइवल लेंड झो रेवन्यू एडमिस्ट्रेशन था ट्राइवल लेंड के उपर भी जो ट्राइवल जो आर्टिजांस क्लास थे उनकी अपनी दिक्कत थी कि जो मैनुफेक्टरिंग गूड थे आर्टिजांस क्लास के तो इंडिजिनियस इंडस्ट्री जो कुटिर उधोग जिनको आम लोग बोलते हैं लगू और कुटिर उधोग उसको बिटिस पॉलीसी ने चौपट कर दिया फॉर एक्जांपल एक उधारन से समझते हैं पहले जो था आप जब एरा ओफ डार्कनेस ससी थरूर की एक बुक है काफी अच्छी बुक है बिटिस इरा के उपर तो जब आप उसको पढ़ेंगे तो उसमें ये बात लिखा हुआ है कि 1765 से पहले पूरे दुनिया का जो 90% क कि आज पास क्लॉथ का ट्रेड होता था रेस्मी वस्त्रों का वो इंडिया करता था ठीक है यानि एक्सपोर्ट करता था लेकिन बाद में क्या हुआ जब इटिसर्स आएं तो उन्होंने यहां पर सिल्क की पैदावार करवाई कॉटेन को पैदावार करवाया इंडिगो का पैदावाया और रोमेटिडियाल को यहां से क्या हुआ 1760 के रशक में इंगलेंड में ओदोगी प्रांद नि कर रूधुी सुरू हो गई तो यहां से रोमेटियाल को भीज़ते थे और वहां से जो था मैन।्म के लिलेटक Нचनल को पैदगाए जाता और लेकिन Mmm और मासकी कि आप जब एक डनलफ है ये डनलफ वो बिटी सरीकारी थे तो उन्होंने लिखा है अपनी बुक में कि जो बिटी सर्स थे उन्होंने इंडियन ट्रेट को खतम करने के लिए एक्सपोर्ट टेक्स बहुत जादा लगा है उदारन के तौर पर उन्होंने बताया कि एक रूमाल था आर्टिजांस लोगों का जो बेपार था वो इसे काफी ज़्यादा प्रभावित होगा इंड आफ पैट्रोनेज टू प्रिष्टली एंड श्कॉरलर्ली क्लास जो पूरोहीत वर्ग थे तो उनकी जो लोकल रूलर होते थे लोकल रूलर उनको पैट्रोनेज करते थे उ स्वदेशी का जो कॉंसेप्ट है 1905 में तो इसमें यहीं बात कहा गया कि अपने देश का सासक कितना भी कुरूर और तैचारी क्यों नहों वो दूसरे देश के अच्छे सासक से भी अच्छा होता है ठीक है तो यह कॉंसेप्ट भी था तो इसको आप याद रखिएगा कि इसको समझने से पाले हम लोग सिविल अप्राइजिंग के बाड़े में जाते हैं कि यह सिविल अप्राइजिंग था क्या इसके अंतरगत कौन-कौन से लोग सिविलियन में स्तामिल होते हैं कोई भी व्यक्ति कोई भी वर्ग के लोग जो डिप्रेंस और मिलेटरी में कारि लॉर्ड पॉलिगार पॉलिगार कौन थे इसको आप याद रखिएगा कि साउथ इंडिया में विजैनगर समराज के समय नयांकार सिस्टम चलती थी नयांकार सिस्टम में जो भी व्यक्ति लेंटरी सेवाप मिलिटरी सर्विस प्रॉवाइट करता था तो बदले में उसको क्या होता था लैंड मिलता था और इस लैंड के जो होल्डर होते थे उनको पॉलिगार पका जाता था सेम यहीं चीज आपको similarity मिलेगी इक्तेदारी सिस्टम में ठीक है तो इक्तेदारी सिस्टम और जब इक्तेदारी सिस्टम में संकट आता है तो दिल्ली समराजी का खातमा होने लगता है जागिरदारी क्राइशी से मुगल समराजी का और उसी तरीके से जो नैंकार सिस्टम है तो नेंकार सिस्टम विजय नगर समराज के लिए घातक सीद हुआ बाद में ठीक है तो ये एक बड़ा डिवेट है जिसको आम लोग कभी देखेंगे फिलहाला भी समझते हैं कि पॉलिगार कौन थे ठीक है इसके अलामा जो एक्स्टरनर्स थे ऑफिसियल, कंकर्ड किंगडम और कुछ डिलिजियस लीडर इन सब को सिविल अप्राइजिंग में सामिल किया जाता है मेजर कौज कौन-कौन थे सिविल अप्राइजिंग के? सबसे पहले तो आप ये भ्याद ध्यान वाकिये कि जो इस्ट इंडिया कंपनी थी, वो एक एलियन कंपनी थी व्यपार करने के उद्धे से आई थी तो उसकी जितनी भी पॉलिसी थी, चाहे वो अच्छी पॉलिसी हो भी बुरी पॉलिसी हो सभी उनके अपने फाइदे के लिए थे और इस चक्कर में उन्होंने जितने भी रैपीडली एकनोमी ट्रांसफॉर्मेशन किये, एड्मिस्ट्रेशन, चेंज़ेज किये, लैंट रेविन्यू सिस्टम में बदलाव किया, ये सारे के सारे पिपल के अगेंश्ट है, ठीक है बहुत सारे जमिंदार या पॉलिगार जो थे, उनका अपनी जमीन से कंट्रोल खतम हो गया, रेविन्यू जो था काफी ज़्यादा बढ़ गया, और ये रेविन्यू कहीं बार ऐसा होता था कि जो पूराने रेविन्यू थे उनको भी नए में डाल करके और व्याज के साथ ने डूलर को दे दिया जाता था, तो जिससे काफी ज़्यादा बर्डेन होता था, दूसरी बात कि जो जमिंदार और पॉलिगारों से जमीन शिनी गई, या इनकी जमीन पर जो किसान खेती करते थे तो इनसे टैक्स वसूलने के लिए एक दूसरा ओफिसियली, लेंडर से, तो ये भी एक संतोस का कारण था, इसके अलावा जो इंडियन हैंडिक्राफ्ट इंडस्ट्री था, अभी मैंने आपको बताया कि इंडियन हैंडिक्राफ्ट इंडस्ट्री में क्या होता है, एक्जामपल के लिए समझते हैं, जैसे कुमार होते हैं, पोर्टरी की यहुड़त हो गई इन सब चीज़ों की यहुड़त होती थी तो वो किसके पास जाते थे आरन इसमीद के पास एरन इसमीद हतियार प्रोवाइड कराते थे और बदले में इनको क्या मिलता था पैसे मिलते थे जिनकी इसकी रोजी रोटी चलती थी कुमार का जो बरतन होता था वो रूलर क्लास यूज करते थे और बदले में कुमार को रोजगार मिला था जो बारबर था बारा बल उटेदार जो कहा जाता है यानि बारा आर्टिजांस थे उस समय तो जब रूलर क्लास खतम होता है तो रूलर क्लास के खतम होने के साथ ही उनके जो आर्टिजांस प्रिश्टली क्लास थे पुजारी बर्गर के जो लोग थे जो प्रिचिंग का काम करते थे जो पंडित थे मौलवी थे प्रिश्ट थे यह सब भी बिरोजगार हो गए जब इनके लोकल रूलर या पैट्रोनेज रूलर या बिरूक्रेटिक लाइट खत्म हुए तो Fall of Jaminder and Feudal Lords का drastically प्रभावपड़ा प्रिष्टली क्लास पे इसके अलावा सबसे बड़ी बात यह थी कि जब भी British Officers कोई बात बोलते हैं और तो ऐसा लगता भरतियों को कि एक Contemptuous Treatment है यानि उनके साथ तिरसकार पूर्ण behavior किया जा रहा है जो उनके गर्भ को उनके जो आत्म सम्मान था उसको थेस पहुंचा था ठीक है तो इसके कारण भी विद्रो का एक important कारण था अब 1857 से पहले जो important civil uprising हुए उसके बाड़े में हम लोगत देख लेते हैं प्रेंट्स मैं अगर चाहूं तो इसको detail में भी discuss कर सकता हूं लेकिन उसका कोई फायदा नहीं है क्योंकि जो आपसे exam में पूछे जाते हैं वो revolt के बाड़े में जब कोई पूछा जाता है तो आप वो chronology के order में सजाने के लिए दे दी तेगा या place पूछ लेगा कि कौन से place पर हुए था या उसके leader कौन थे तो हम लोग इसी के format डिसकस करेंगे और कोई important बात होंगी तो मैं भी वो आपको share करते चलूँगा सबसे पहले सन्या सिरी बोल्ट की बात करते है इसका time period है 1763 से लेकर के 1800 तक और इसका जो छेतर है कि इन छेतरों में हुआ ये बिहार और बंगाल वाले रिजन में हुआ इसके जो leader थे वो थे मंजूसा, मुसासा, भवानी पाठक और देवी चौधरानी एक बात याद रखिए कि 1763 के दसक में 1760 के दसक में एक महिला जो है वो आंदोलन में participate कर रही है तो इसी कारण ये काफी ज़्यादा चर्चित महिला है देवी चौधरानी और important leader भी है और बंकिम चंदर चटरजी ने एक नाटक भी इनको समर्पित किया है देवी चौधरानी नाम से इसके अलावा जो सन्यासी रिबोल्ट है इसका जिक्ड बंकिम चंदर चटरजी ने अपनी पुस्तक जो है वो अनन्दमट उसमें इन्हों ने इसका जिक्ड किया है ठीक है दूसरा है civil rebellion of award civil rebellion of award जो है जो civil rebellion है अवद का इसकी time period है 1799 इसकी एक बड़ी रोचक कहानी है जो मैं आपको अभी share करना चाहता हूँ वजीर अल्ली खान अंग्रेजों के चापलूस हुआ करते थे तो सुरू में अंग्रेजों की किरपा देश्टी रही और ये अवद के चौथे नमाब के तौर पे निविक्त हुए लेकिन बाठ में अंग्रेजों से इनकी बनिनी जैसे अक्सर हमेशा अंग्रेजों के साथ होता है और सादत अली खान उसको अंग्रेजों ने रूलर बनाया फिर क्या हुआ कि एक बार वजीर अल्ली खान ने कुछ अंग्रेज ओफिसियल को घर पे बुलाया दावत के लिए और उनको इन्होंने मार दिया और तक्रीबन लाखों की संक्या में यानि आप कर सकते कि कुछ हजार की सेना को इकठा किया बिर्टिस से लडने के लिए और इक्रीज नाम के गवर्नर यानि जो लिडर बिर्टिस जनरल था आर्मी जनरल उसने इसको प्राजिट किया फिर ये भाग करके जैपूर के राजा के पास चले जाते हैं उस समय 1799 में आपको याद हो तो इसमें फोर्थ आंगल मैसूर वार चल रहा था और लॉर्ड बेलेजली जो था गवर्नर जनरल था उसने जैपूर के राजा से रिक्वेस्ट किया कि भाई आप देखो ऐसा है कि मेरी इससे बनती नहीं है और इसने मुझे चीट किया है धोखा दिया है तो आप इसको अपने रे स्टेट से बाहर निकालो ये रिक्वेस्ट ही किया था इन्होंने जैपूर का राजा ने बोला कि ठीक है मेरे यहां तो बस देव का टुमकम की पधती चलती है और अतिती देव बावा तो इन्होंने कहा कि ठीक है हम मैं एक ही सर्थ पे निकालूंगा जब आप इसको हैंग्ड नहीं करेंगे फांसी की सजा नहीं देंगे तो बिटी सर्थ ने कहा कि ठीक है नहीं देंगे जब वजीर अल्ली खां को जैपूर से इनको सुपूर्द किया गया तो इनको जो है डंड नहीं दिया गया हलां कि एक्जाइल कर दिया गया और किसी दूसरी जगापर इनको निर्वासित कर दिया गया खीक है तो इसके कारण यह civil rebellion of over गई पॉलिगार revolt पॉलिगारों के बाड़े में मैंने आपको बताया कि यह दक्षिन भारत के नेंकार system के अंतरकर आते थे दक्षिन भारत में जो विजय नगर समराज कंतरकर जीन military service देने वालों को जमीन दी गई थी तो उनको जमीन के landlords जो थे उनको पॉलिगार का आ जाता था इन्होंने विद्रो कर दिया क्योंकि जो नया land settlement system आया दक्षिन भारत में जिसके कारण पॉलिगारों की जमीन जो है वो छिन गई तो यह जो time period है वो था 1795 से 1805 के बीच में और त्रिवेली, रामनातपूरम, सिउगिरी और मदुरे ये सभी तमिलनाडू के district है तो यहाँ पर ये लोग आंदोलन करते हैं इसके जो important leader है वो है कट्टा बोमन नायकन revolt of दिवान वेलू थम्पी तो 1808 से लेकरके 9 तक इनका time period है और ये जो region है वो त्रावन कोर का region है और इसके जो important leader है वो है दिवान आफ एस्टेट वेलू थम्पी ठीक है इसके बाद कुछ और important civil uprising है उसके ब्याड़े में भी देख लेते हैं rising at barely इसकी time period है 1816 उत्तरप्रदेश जो बड़ेली जो है उत्तरप्रदेश का एक जगा है और मुफ्ती मुहमत अयाज नाम के एक विप्ती थे जो municipal tax जब बढ़ाया गया तो इसी के प्रतिरोध स्वरू प्रेसिस्टेंस के तोर पर इन्हों नहीं सांदोलन को शुरू किया असाम होता है और इसके जो लीडर है यह बहुत इंपर्टेंट है गोमधन पूर और महाराजा पूरंदर सिंग गड़करी रिवोल्ट गड़करी भी बैसिकली थे हेडिटरी मिलिटरी क्लासे थे गड़करी लोग और इनका जो डिवोल्ट था जब कोलापूर महाराज के अंतरगत यह लोग सिविल मिलिटरी सर्विस या मिलिटरी सेवा दिया करते थे जब कोलापुर के महराज का जो स्टेट था वो सीज कर लिया गया सारी जमीने जब्त कर ली गई तो ये गड़कडी लोग बिरुजगार हो गए और एग्रेडियन क्राइसिस भी आ गया यहां पर तो इसलिए 1844 में इन लोगों ने आकरमन किया या रिवोल्ट किया जो भी हो वेस्टर्न फ्रेंटियर और पंजाब में हुआ था जिसकी टाइम प्रिएड है 1830 से लेकर के 61 तक तो इसके लीडर का नाप आप याद रखिएगा सेयद अहमद बडेलिवी कुका मुमेंट की टाइम प्रिएड है 1840 से लेकर के 72 तक यह पंजाब रिजियन में होता है और यह एक रिलिजियस मुमेंट था जिसके लीडर थे भगत च्वाहरमल और बार में यह जो अंदोलन था वो ट्रांसफर्म हो गया पलिटकल अंदोलन के रूप में और राम सिंग को जो इसके एक इंपोर्टेंट लीडर थे उनको डिपोर्ट करके रंगून भेंज दिया गय कि जो डिजन थे बुंडेल खंड का यानि मदप्रदेश और उत्तरप्रदेश का यहाँ पे तीन किलो के जो लोग या किलेदार थे इन्होंने आंदोलन किया जैसे लक्षमन दवाग जो यह किलेदार ओफ अजेगर फोर्ट के थे दैडा सिंग यह किलेदार थे कालंजर प ठीक है तो I hope you got clarity regarding all this moment और आप इसको याद रखेंगे अब चलते हैं present moment पर जो present of rising थी इसके भी basically क्या कारण थे जो इनका increase of rent land rent जो बढ़ रहा था money lenders के greedy तरिकों के कारण जैसे यह पैसे देते थे आपको याद होगा जो डखन का revolt होता है 1760 में इसका एक कारण यह भी होता है कि money lenders काफी ज़्यादा जब पैसे देते थे तो उसका ब्याज काफी ज़्यादा बढ़ा चड़ा करके लिखते थे तो यहाँ पर money lenders से भी problem था किसानों को तो इसके क अपनी ही जमीन पर मजदूर बन करा गये थे ठीक है स्रमिक बन गये थे तो इसलिए यह revolt हुआ इनका their aim was occupy rights from present among other things और यह जो rebellion थे जो किसान थे कहीं बार अज्यानता वह स्याप्यों कहा सकते हैं कि इनके leader जमिंदार बढ़ भी हुए और जमिंदार बढ़ खला की अपनी मत 57 से पाले वे उसमें important है नारकल बेडिया अपराइजिंग जो 1831 में होता है 24 प्रगना district में बंगाल के टीटू मीर जो है इसके inspired leader होते हैं और वेश्ट बंगाल में हिंदू landlord के खिलाप ये आंदोलन करते हैं ठीक है दूसरा important जो present moment है वो है पागलपन थी 1825 से 35 के बीच में में मेंम सिंग डिस्टिक एक है बंगाल का यहाँ पे करमसा और उसके जो बेटे थे टीपू इनके इन्होंने जमिंदारों के अगेंस्ट आंदोलन शुरू कर दिया ठीक है यहाँ पर भी आप देखिए कि यहाँ और मुस्लिम तिनेंट्स ने बंगाल में हिंदू लेंडलोड के लिए मुमेंट किया करमसा और टीपू ने जमिंदारों के खिलाख मुमेंट किया इसी तरीके से फराजी रिबोल्ट था 1838 से 57 यह फरीरपूर इस्टरंड बंगाल में होता है और सरियत अल्लाह और इनके सं दादूमिया यह लोग इस एक रिलिजियस सेक्ट जो फराजी है इस सेक्ट के जो इस्टैबलिस्मेंट इन्हों ने ही किया था सरियत अल्लाह और दादूमिया फराजी रिबोल्ट के 1838 से 57 के बीच में आप्टर डेट जो मोपला है मोपला अप्राइजिंग होती है 1836 से ल इसके कारण मोपलाओं ने विद्रो किया यह याद रखेगा कि यह 1922 के आसपास भी यह विद्रो चलता है जब असायोग आंदोलन में पार्टिसिपेट करने लगते हैं मोपला बैसिकली क्या थे कि यह के मुस्लिम किसान थे और इन्हों ने हिंदू जमिंदारों के अब ट्राइबल मुमेंट के बाड़े में देख लेते हैं ट्राइबल मुमेंट को हम लोग दो पार्ट में डिसकस करेंगे एक पार्ट होगा में ट्राइबल लैंड के बाड़े में और जो दूसरा पार्ट होगा वो फ्रंटियर ट्राइबल लैंड के बाड़े में अभी ह मेन ट्राइबल डिवेलियन थे इनके अंतरगत जो डिवोल्ट होता है वो ट्राइबल लेंड और फोरेश्ट को ले करके होता है ट्राइबल लोगों की अपनी कस्टमारी होती है उनकी अपनी प्रथाएं होती है अपनी संस्कृति होती है तो जब लेंड सेटलमेंट सिस्टम आया तो ट्राइबल लोगों में ज्वाइंट ओनर्सिप लैंड की ज्वाइंट ओनर्सिप होती है तो वो एक सोसल फैबरिक का पार्ट है जैसे कभीले के लोग एक भूमी के खेंसे पर खेती करते थे और वहां के उपज को ये लोग अपने अवसकत्या के अनुसार बांट ल ट्राइबल लोग जो थे वो सिफ्टिंग कल्टिवेशन करते थे शिफ्टिंग कल्टिवेशन करने का इनका अपना एक उधेस होता था क्योग उतनी टेक्नलोजी इनको पता नहीं थी तो एक बार जंगल को ये लोग फोरेस्ट को क्लियर करते थे और दो-तीन साल तक महां पर काफी घनी सघन मात्रा में खेती करते थे जब ऐसा लगता था उनको कि इस लेंड की अब फर्टिलीटी खतम हो गई तो उसको छोड़कर दूसरे अस्थान पर चले जाते थे तो उसके पीशे उनकी अज्यानता थी लेकिन बिटी सर्स लोगों ने क्या किया कि शिप्टिंग कल्टिवेशन को बैन कर दिया अपने मकसद के लिए ऐसा नहीं था कि वो फॉरेस्ट को कट नहीं कर रहे थे लेकिन सिर्फ उन्होंने जो ट्राइबल लोग थे उनके लिए ज होता है वो जंगल को अपनी माता मानते हैं ठीक है तो इसलिए भी वो लोग कर रहे थे गवर्मेंट जो था कंट्रोल अपना बढ़ा दिया था ट्राइबल एडिया पर इसके अलावा इक गवर्मेंट की अपनी जरूरत थी क्योंकि कंपनी को सीपिंग और रेल्वे का की क्रांती से जो तैयार माला है मैनुशेक्शनिंग गूड्स हैं उसको भारत के अलग-अलग हिस्से में पहुंचाया जा सके ठीक है इसके अलावा जो पुलिस थे ट्रेडर थे मनी लेंडर थे ये सब भी ट्राइबल का सोसन करहीं रहे थे उनकी महिलाओं के साथ बलतकार करने थे पुर्सों को अनावस्यक पीट रहे थे उनका मडर कर रहे थे तो तरह तरह के जुल्म उन पर ढहते रहते थे ठीक है कुछ जेनरल लोग ऐसे थे जैसे बिटी सर्स जितने भी कानून लाए तो अब ट्राइबल लोगों की अपनी कश्टम है उनकी अपनी ट्रेडि बढ़ रहा था क्रिस्चन मिस्नरियों का इफेक्ट बढ़ रहा था ट्राइबल लैंड में तो जबरदस्ती ट्राइबल को क्रिस्चनिटी में भी कनवर्ट किया रहा था या लोग दे करके ठीक है तो इन सब कारणों से भी ट्राइबल मॉमेंट हुए लेकिन ये जैसे नन इस्टर्ण फ्रंटियर नॉर्थ इस्टर्ण ट्राइबल मुवमेंट अब जैसे गारों के रीजन में गारों खासी और जैन्तिया ही ले असम ही ले मनीपूर ही ले वहां पर कुकी मैटी जो ट्राइबल्स हैं इन लोगों ने जो आंदोलन किया तो यह इनकी इमलगेट होते थे जैसे कुकी ट्राइब थी मनीपूर की तो इसकी बोर्डर महयन मारे के साथ सेर होती है आज का जो महयन मारे यहां पर दोनों के बीच में आदान-प्रदन काफी जादा था इसके लावाँ जो खासी हिल्स के जो खासी जन जाती थी इनका असम के साथ बो रहा था जिसके कारण ये पॉलिटिकल अटोनोमी को अपना जो उनकी प्रांतिये स्वायत्ता थी उसमें बाधा पड़ रही थी दूसरी इंपोर्टेंट बात कि ट्राइबल लोग ये तो चाहते थे कि इंडिया ठीक है आजाद हो जाए ब्रिटिस हर्स से मुक्त हो जाए ले कि अलाआ निका जो डिवोल्ट था वो सिर्फ फॉरेस्ट और एग्रेरियन बेश्ट डिवॉल्ट नहीं था बल्कि ये तो पाले से हिं इनका लेंड और फॉरेस्ट एडिया इपर कन्ट्रोल था तो ये कारण ये भी था कि ये दूसरे मायने में बाधा में इनका डिवोल से 1816 अब जब कभी भी अगर आपको क्रोनोलोजिकली सजाने के लिए बोला जाए डिक्रीजिंग या इंक्रीजिंग ओर्डर में तो आप फर्स्ट डेट याद रखीगा 1766 से 72 तक ये जो रिवोल्ट होता है वो मिदनापूर डिष्टिक बंगाल में होता है और इसके जो लीडर थे वो थे स्याम गंजन, दुर्जन सिंग और मैदहब सिंग ठीक है कोल म्यूटनी 1831 में होती है बंगाल और विहार वाले डिजन में बुद्धो भगत इसके इंपॉर्टेंट लीडर होते हैं हो और मुंडा डिवोल्ट 1822 में होते हैं शुरू होता है और बाकी ये तीन यर्स में लगातार चलते रहते हैं इसके लावां 1819 से लेकर 99 से 1900 तक भी होता है इस समय हो मुमेंट और मुंडा मुमेंट का जो नेतरित किया वो बिड़सा मुंडा ने किया 1899 नैंटीन हंडिड में और ये जहरखंड या छोटनागपूर के रिजन में हुआ संथाल रिवोल्ट 1855-56 में हुआ राज महल हिल्स जो बिहार में है और सिध्धू कानू चांद भहरो भूलो जानो इसके इंपोर्टेंट रिड़र थे फोन्ड अप्राइजिंग 1837-1856 तक हुआ और ये तमिलनाडू से लेकर के और इस्टर्ण घाट जितना भी है उरिशा तक इसमें चक्र विश्णोई के नेतरितों में ये आंदोलन हुआ तो इसको आप याद रकी है फोन्ड अप्राइजिंग के लीडर थे चक्र विश्ण जो कोया डिवोल्ड था वो 1803 में सुरू होता है आंध प्रदेश वाले रीजन में और टोमा सोडा और राजा अनंत यार ये इसके इंपोर्टेंट लीडर थे भील मुमेंट 1817 से लेकर के 1913 दो टाइम प्रियेड में होता है और ये खान देश धार मालवा राजस्थान का जो रीजन है वहां पी ये भील मुमेंट होता है रामोसी विद्रोब इस्टर्ण घाट में ये काफी इंपोर्टेंट है आप याद रखिएगा और इसके लीडर जो थे चितूर सिंग थे 1822 29 में हुए और 1839 49 कम से का आप लीडर और कौन से प्लेस पे हुए ये तो सेना को ये अग्रेट पाटिसिपेट किया था युद्ध में जो सिप्वाय मुटन थे उसके भी कुछ कारण थे जैसे डिस्क्रिमिनेशन इन पेमेंट और प्रोमोशन मिश्ट्रीट्मेंट ऑफ दसिप्वाय बाइद ब्रिटिस ऑफिसियल यानि जो ब्रिटिस ऑफिसियल इसलिए बहुत बड़ी मातरा में इनडियन को जो है फाइट फाइटिंग के लिए रिमोट एडिया में बेजाता था जैसे 1799 के दसक में आपको अगर ध्यान हो तो उसमें फ्रेंच बी ओर रहा था और फ्रेंच के फ्रेंच वड या करनाटक फ्रांस वर था तो इन सम्में participation के लिए बिटी सर्स ने इंडियन्स का अप्यों किया लेकिन इनको भत्ता नहीं देते थे फॉरेंड सर्विस इलावेंस नहीं देते थे इसके अलावा जो उचकास्ट के हिंदू वर्ग थे लॉर्ड कैनिंग ने एक पारिट किया जेनरल सर्विस इनलिष्टमेंट एक्ट 1856 उसमें उन्होंने ओर्डर दिया कि कोई भी व्यक्ति अगर नौकरी करना चाहता है जॉब लेना चाहता है तो उसको हर जगा काम करना पड़ेगा रेडी फॉर फॉर्विस बोथ विरीन एंड आउटसाइड इंडिया मतलब भारत में भी और भारत के बाहर भी ठीक है अपरकास्ट के कुछ डिवोल्ट इससे पाले भी देखने को मिले क्योंकि जो बेटी सर्स के कानून थे वो इनके रिलिजियस बिलीफ फेथ के साथ मैच नहीं काते थे और इनको ऐसा लगता था कि बेटी सर्विस कंडिशन ऐसी है इसे हिंदू धर्म ख पानेगा तो यह सब चीजे जब कहा गया अब जनेव नहीं पाना तो यह सवर्न हिंदूओं के लिए अपरकास्ट हिंदूओं के लिए काफी बड़ा जो था ट्रेजडी था यानि वो सौक्ट हो गए और इसके लिए इन्होंने बिद्रो किया क्योंकि धर्म उनके लिए ब यहानि मेंद्र को क्रॉस करना पड़ेगा और जो भारतिये लोग थे वह समुन्द्र को क्रॉस करना अच्छा नहीं समझते थे वह काश्ट का काम बानते थे चोटी जाती का काम बानते थे ठीक है तो इसलिए भी यह डिवोल्ट हुए इक से कुछ इंपॉटेंट सीप्वा महराष्ट में 1833 में इसके लावा ये नेटिव इंफेंट्री जो हुए 34th नेटिव इंफेंट्री 22nd नेटिव इंफेंट्री ये आप सिर्फ याद रखिए एक मेंस में आपको एक आइडिलोजी मिल जाएगा कि इसका पीटी में बहुत कम इंफेंट्रेंट हैं सिर्फ वेलोड आप मूटनी आप याद रखिएगा कि यह वेलोड आप मूटनी एटीन हंड़ेट 6 में हुए थी और इसमें जोर्ज बॉर्लो यह नाम याद रखिएगा ये इटीन हंडर 5 में यह गवर्नर जनरल बनके आत झाल झाल